Hello friends, in our today's lecture we are going to study multiplication of five digit numbers. Screen पे क्वेश्चन आपके सामने है। इस क्वेश्चन को करने के लिए टोटल नाइन स्टेप्स होंगे। बहुत ही आसान method है, एक अल्टरनेट method है five digits numbers की Multiplication करने का। बड़े ध्यान से समझिएगा, you will enjoy learning this method. सबसे पहले क्या करना है, स्टेप वन हमारा क्या होगा ध्यान से देखिए। स्टेप वन में हमने सिर्फ ये लास्ट वाले डिजिट्स को लेना है, थ्री और टू को। ये ध्यान देखिएगा, फर्स्ट स्टेप में हमें थ्री और टू को लेना है, फर्स्ट digit को, और इनको हमने मल्टीप्लाई करना है। तो लास्ट वाले ये दो numbers मल्टीप्लाई होंगे, थ्री इंटू टू कितना आएगा, सिक्स आएगा, राइट। थ्री को टू से मल्टीप्लाई करना है और हम यहाँ पे सिक्स लिख देते हैं। सेकेंड स्टेप, सेकेंड स्टेप में आपने लास्ट वाले दो डिजिट्स उठाने हैं। We need to take last two digits, जैसे टू थ्री थ्री टू, और इसमें हमने क्या करना है, इस टू को इस टू से मल्टीप्लाई करना है। टू को टू से मल्टीप्लाई किया फोर, और थ्री को थ्री से मल्टीप्लाई करना है नाइन, और इनको क्या कर देना है, ऐड करना है। Two into two four, four plus nine thirteen, और इसी थर्टीन को यहाँ लिख देना है। और इसके बाद क्या करना है, थर्ड स्टेप हमारा होगा तीन डिजिट्स उठाने हैं, और उसमें करना क्या होगा, पहले इस टू को इस वन के साथ कॉर्नर वैल्यूज़ को आपस में क्रॉस मल्टीप्लाई, टू को वन से मल्टीप्लाई किया we get to, फिर ज़ीरो को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे ज़ीरो, और मिडल वाली value two into three six, answer will be eight. तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, एट। इसके बाद क्या करेंगे, फिर फोर डिजिट्स उठाएंगे पीछे से। फोर डिजिट्स कैसे लेने हैं, हमारा फोर्थ स्टेप क्या बनेगा, इस टू को इस जीरो से कॉर्नर वाली वैल्यूज़ को आपस में मल्टीप्लाई करना है, टू इंटू ज़ीरो ज़ीरो। फिर इधर वाली कॉर्नर वैल्यू वन को थ्री से मल्टीप्लाई किया थ्री, फिर मिडल वाली जो दो वैल्यूज़ हैं थ्री को वन से किया थ्री, ज़ीरो को टू से किया ज़ीरो, हमारा आंसर आएगा सिक्स। तो यहाँ पर सिक्स लिख देते हैं। फिफ्थ स्टेप, फिफ्थ स्टेप रहेगा पांचों वैल्यूज़ उठानी है हमने, और पांचों वैल्यूज़ उठा के कैसे करेंगे, पहले कॉर्नर वाली वैल्यूज़ टू को वन से मल्टीप्लाई किया टू, थ्री को टू से किया सिक्स, अब कॉर्नर वैल्यूज़ यूज़ होगी तो बीच वाली तीन रह गई हमारी, थ्री को ज़ीरो से किया ज़ीरो, वन को टू से किया टू, फिर मिडल वाली वन को ज़ीरो से किया ज़ीरो, और इनको ऐड करना है हमें six plus two eight plus two ten, तो हम यहाँ पर टेन लिख देते हैं, राइट। पांच स्टेप हमारे हो गए हैं।
अब आगे चलते हैं। नेक्स्ट स्टेप देखिए, five तक कर लिया हमने। अब हमें डिक्रीजिंग ऑर्डर में चलेंगे। पहले एक टर्म ली थी, दो ली थी, तीन, चार, पाँच, पाँचों कंप्लीट हो गई। अब फिर फोर टर्म्स लेनी है, लेकिन अब फोर टर्म्स कौन सी लेनी है, इस तरफ से शुरू करके, यानी कि first, second, third and fourth. तो ये पहले चार टर्म्स हम उठाएंगे अगला स्टेप करने के लिए। चार टर्म्स में कैसे होगा, इन चारों की कॉर्नर वैल्यूज, जैसे यहाँ थ्री फोर्थ टर्म पे ना, थ्री को वन से मल्टीप्लाई किया थ्री, और ऊपर ये टू है, टू को टू से मल्टीप्लाई किया फोर, राइट। फिर इस ज़ीरो को ज़ीरो से किया ज़ीरो, और इस वन को वन से किया वन, तो इसका आंसर आया एट, तो यहाँ पर एट आएगा। सेवन स्टेप हमारा होगा, तीन टर्म्स लेनी है यहाँ से, पहली, दूसरी और तीसरी। इस ज़ीरो को वन से कॉर्नर किया तो ज़ीरो, राइट, ज़ीरो को वन से किया ज़ीरो, और इधर से वन को टू से किया टू, और मिडल वाले ज़ीरो को वन से किया ज़ीरो, आंसर is to, तो यहाँ पर आएगा टू आएगा। अब हम थ्री डिजिट्स ले चुके हैं, तो our next step is to take two digits. One को वन से किया वन, टू को ज़ीरो से किया ज़ीरो, तो इसका आंसर आया वन। और नाइन्थ स्टेप, सिर्फ सिंगल डिजिट लेना है, वन को टू से किया टू आएगा, राइट, तो ये हमारा टू वहाँ पे आंसर। तो एक लाइन में ही ये बड़ी सिंपल कैलकुलेशन है, लेकिन कंसेप्ट समझने के लिए हमने इसको स्टेप बाय स्टेप अलग-अलग लिखा ताकि कोई कंफ्यूजन ना रहे। अब हमारा सिर्फ एक स्टेप यहाँ पे है, six as it is, thirteen है, थर्टीन का पीछे वाला थ्री यहाँ पे लिख लेना है और इस वन को आगे वाले एट में ऐड कर देना है, एट प्लस वन नाइन। फिर ये six as it is, ten का ये जीरो यहाँ लिखिए, इस वन को आगे वाली वैल्यू में ऐड कर दीजिए, eight plus one nine, then two, ये वन और ये टू, तो ये हमारा आंसर है। इन दोनों की product two one two nine zero six nine three six. तो बहुत ही आसान method है। चलिए एक क्वेश्चन और करते हैं ताकि इस कंसेप्ट को अच्छे से समझा जाए। देखिए यहाँ पर अब कैसे करेंगे। सबसे पहला स्टेप क्या करना था हमें, five को फोर से मल्टीप्लाई करना है, राइट। five को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, ट्वेंटी आएगा, और उस ट्वेंटी को हमने यहाँ लिख देना है, राइट। सेकंड स्टेप, फोर को फोर से मल्टीप्लाई करना है क्योंकि दो डिजिट्स लेने हैं ना, फोर को फोर से किया सिक्सटीन, five को थ्री से किया फिफ्टीन, तो सिक्सटीन प्लस फिफ्टीन कितना होता है, थर्टी वन, तो यहाँ पर थर्टी वन आएगा।
थर्ड स्टेप, तीन डिजिट्स लेने, four three ज़ार twelve, five one ज़ार five, four three ज़ार twelve, twelve plus twelve twenty four, twenty four plus five twenty nine. तो यहाँ पर क्या लिखेंगे? Twenty nine. अब चलते हैं आगे। फोर्थ स्टेप क्या होगा? फोर्थ स्टेप में हमने फोर डिजिट्स लेने हैं। फोर डिजिट्स किस तरीके से लेने हैं? ये देखिए, एक दो तीन चार, कॉर्नर वैल्यूज़ फोर को टू से मल्टीप्लाई करेंगे क्या होगा? एट। और इधर वाली कॉर्नर वैल्यू वन को five से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा? five. बीच में दो टर्म्स रहेगी। अब इनको क्रॉस मल्टीप्लाई, थ्री को थ्री से मल्टीप्लाई किया नाइन, वन को फोर से किया फोर। तो इनको ऐड करके देखते हैं क्या बनता है। Eight plus five thirteen, thirteen plus four seventeen, seventeen plus nine twenty six. तो यहाँ पर क्या लिखेंगे? ट्वेंटी सिक्स लिखेंगे। फिफ्थ स्टेप जिसमें हम सभी टर्म्स को यूज़ करेंगे, कॉर्नर वैल्यूज़ फोर को वन से किया फोर, इधर से टू को five से किया टेन, मिडल में तीन टर्म्स बच गई, इनकी कॉर्नर वैल्यू थ्री को टू से किया सिक्स, वन को फोर से किया फोर, फिर थ्री को वन से जो बीच में बच गई थ्री को वन से किया थ्री। इनको ऐड करते हैं, देखते हैं क्या बनता है। Ten plus four fourteen, fourteen plus six twenty, twenty plus four twenty four, twenty four and three twenty seven. So I will write twenty seven here. तो पांचों यूज़ कर चुके हैं। अब हमने फिर से फोर टर्म्स लेनी है, लेकिन लेफ्ट साइड से वन टू थ्री और फोर, और इन फोर टर्म्स की कॉर्नर वैल्यूज़ यानी कि इस थ्री को इस वन से मल्टीप्लाई करेंगे थ्री, और इस ऊपर वाले फोर को इस कॉर्नर वैल्यू टू से करेंगे तो एट। बीच में दो टर्म्स हैं, वन को टू से किया टू और इस वन को थ्री से किया थ्री, तो क्या बनेगा? Eight plus three eleven, eleven and two thirteen, thirteen and three sixteen. तो I am going to write sixteen here. Next step में थ्री टर्म्स लेंगे, यानी कि यहाँ पर टू वन और वन वाली ये तीन टर्म्स, इनकी कॉर्नर वैल्यूज वन को वन से किया वन, थ्री को टू से किया सिक्स और टू को वन से किया टू, तो ये कितना बना नाइन। तो नाइन यहाँ पे लिख लेते हैं। एट स्टेप, टू डिजिट्स उठाएंगे, वन को वन से किया वन, टू को टू से किया फोर, सो it becomes five. तो यहाँ पर five लिख देंगे। और लास्ट स्टेप, इस वन को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा? टू आएगा। अब देखिए एक स्टेप और करना है बस, ज़ीरो है, ध्यान से देखिएगा, ज़ीरो का ज़ीरो, ये टू जो है इसको इसमें ऐड कर दीजिए, थर्टी वन में टू ऐड करेंगे तो क्या बनेगा? थर्टी थ्री तो मैं थर्टी थ्री का यहाँ पर थ्री लिख रहा हूँ और जो थ्री है वो यहाँ पर कैरी हो जाएगा। ट्वेंटी नाइन में थ्री ऐड करेंगे तो थर्टी टू, ये टू यहाँ पे लिख दिया, थ्री यहाँ पर कैरी हो गया। ट्वेंटी सिक्स में थ्री ऐड किया, ट्वेंटी नाइन, तो नाइन हमने यहाँ लिख दिया, टू यहाँ लिख दिया। ट्वेंटी सेवन में टू ऐड किया, ट्वेंटी नाइन, तो नाइन यहाँ पे लिख दिया, टू यहाँ पे। सिक्सटीन में टू ऐड करेंगे तो एटीन, एट यहाँ पर, वन यहाँ पर। नाइन में वन ऐड करेंगे तो टेन, ज़ीरो यहाँ पर, वन आगे वाली में। five में वन ऐड किया सिक्स, और लास्ट में क्या बच गया हमारे पास टू, तो two six zero eight double nine two three zero, this is the final answer. तो I hope हमने दो क्वेश्चन डिटेल में किए five digit numbers की Multiplication के, आपको प्रोडक्ट जरूर क्लियर हुई होगी। हमारे वीडियोस को इसी तरह से लाइक और शेयर जरूर करते रहें। Thank you.